नमस्कार, न्यूज पीआर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। सीतामढ़ी जिला के रूनी सैदपुर के पास आज सुबह गैस सिलेंडर से लदे हुए ट्रक में भीषण आग लग गई। जी हम आपको बता दें कि जब तक इस आग पे काबू पाया जाता, ये आग जो है वो भीषण रूप लेते चला गया। साथ ही साथ जितने भी उसमें सिलेंडर लोड थे वो सभी सिलेंडर एक एक करके विस्फोट भी करने लगे और तभी गैस जो वहाँ के ट्रक चालक थे वो और खलासी किसी भी तरीके से अपना जान बचाकर वहाँ से फरार हो गए और इस तरीके से मौके पर भगदड़ भी मच गई। आपको बता दें कि लोगों ने दो किलोमीटर से अधिक की दूरी पर से सिलेंडर विस्फोट होने की आवाज़ें भी सुनी और धुएं की लपेटें आकाश की ओर तेजी से बढ़ रही थी। और सूचना मिलने के बाद सीतामढ़ी और मुजफ्फरपुर पुलिस ने मुजफ्फरपुर सीतामढ़ी एनएच सतहत्तर के रूनी सैदपुर चौक के दोनों तरफ दो किलोमीटर पहले तक यातायात जो है वो रोक दिया था। मौके पर सीतामढ़ी और मुजफ्फरपुर के फायर ब्रिगेड की टीम भी पहुंची, लेकिन फायर ब्रिगेड के पास बेहतरीन संसाधन नहीं होने के कारण वो दूर से ही रेस्क्यू का काम उन्होंने शुरू किया और मौके पर प्रशासन, फायर ब्रिगेड, जिला पुलिस को भी टीम कैंप कर रही है। एहतियात के तौर पर आसपास की बस्ती को भी खाली कराने की जानकारी सामने आई है। बताया गया है कि गोदाम के आगे और पीछे करीब ग्यारह पेट्रोल पंप हैं और उनके कर्मचारी को भी अलर्ट कर दिया गया है। साथ ही साथ हम आपको ये बता दें कि पेट्रोल पंप से कहीं किसी को भी पेट्रोल देने के लिए अभी मनाही की गई है। पेट्रोल पंप बिक्री पर भी रोक लगा दी गई है। जानकारी के अनुसार एन एच सतहत्तर से सटे गैस गोदाम पर गैस लोड वाला ट्रक खड़ा था और उस पर तकरीबन बारह सौ से अधिक कॉमर्शियल और नॉन कॉमर्शियल गैस सिलेंडर जो है वो लोडेड थे और ये आशंका जताई जा रही है कि किसी ने सिगरेट पिया था उस गैस गोदाम के अंदर या फिर गैस गोदाम के बाहर और सिगरेट पीकर ही शायद किसी ने फेंक दिया होगा और तभी ये आग जो है इस तरीके से लगी है। और आप यूं माने कि एक बड़ी घटना होते होते बच गई है। इसमें किसी भी तरीके से कोई जान माल का नुकसान नहीं हुआ, क्योंकि जिस तरीके से विस्फोट होना शुरू हुआ था, सभी जो ट्रक चालक हैं, खलासी हैं और जितने भी गोदाम में काम करने वाले कर्मचारी थे वो सभी अपनी जान बचाकर वहां से पहले भागना ही उचित समझे और साथ ही साथ आसपास की जितनी बस्ती थी उनको भी खाली कराने की बात कही गई है। और उन उस गैस गोदाम के आगे पीछे जितने भी पेट्रोल पंप थे वहाँ पर भी पेट्रोल पंप बिक्री पर रोक लगा दी गई और दो किलोमीटर तक यातायात को भी बाधित किया गया है, जिससे कि जो आग की लपेटें इतनी ज़्यादा थी उस लपेटे में किसी तरीके का कोई भारी नुकसान ना हो सको हो सके, इसके लिए भरपूर प्रयास किया गया। तो फिलहाल इस वीडियो में आज बस इतना ही। बाकी के खबरों के लिए देखते रहे न्यूज़ पीआर। धन्यवाद।